हेलो फ्रेंड्स, अब हम आपके, आपके सामने रोटेशन मोशन के दो इम्पॉर्टेंट थ्योरम को डिस्कस करेंगे, जिनका नाम है perpendicular axis theorem and parallel axis theorem. ठीक है, तो इनको डिस्कस करने से पहले कुछ हम आपके ज्योमेट्री को के मोमेंट ऑफ इनर्शिया को आपके सामने रखते हैं। इनको रिमेंबर करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद उसको अलट पलट के हम ये बताएँगे कि, कि, कि उस ज्योमेट्री में कैसे रोटेट किया जाए, किस एंगल पे रोटेट किया जाए, क्या रोटेट किया जाए, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे आएगा, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, इन दो थ्योरम से, parallel axis theorem and perpendicular axis theorem. तो ठीक है, बिना होप खोए एंड डिटर्मिनेशन के साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जैसे कि रिंग का होता है एम आर स्क्वायर, डिस्क का होता है M R square by two, cylinder disc से ही मिलके उसकी, क्योंकि उसकी ज्योमेट्री सेम रहती है तो पपाऊ थ्योरम लगेगी तो M R square by two ही होगा। तो स्फेयर, स्फेयर का two by five M R square होता है। रॉड का होता है लेंथ, अगर लेंथ एल का रॉड है, जैसे एक रॉड है और उसका लेंथ एल है, ठीक है फ्रेंड्स, उसका लेंथ एल है तो इसका होगा M L square by twelve. और ट्रायंगल का होगा, ट्रायंगल अगर जिसका साइड अगर एल है, ठीक है फ्रेंड्स, जिसका साइड एल है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है M L square by six. तो ये सब मोमेंट ऑफ इनर्शिया तभी यूज में आते हैं जब इनका रोटेशन होता है सेंटर से। ठीक है, अब हम ये डिस्कस करेंगे, मान लीजिए अगर रिंग है, रिंग है तो रिंग को हम सेंटर से नहीं, हम यहाँ से रोटेट करेंगे, ऐसे रोटेट करने लगेंगे, तो इन सब की तरह ये सब एक्सिस दो थ्योरम पढ़ने से हमको मालूम हो जाएगा कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर ऐसे रोटेट करेंगे तो क्या होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम दोनों थ्योरम को डिस्कस करने के लिए। तो पहले हम लेंगे पर, Parallel axis theorem. तो हेलो फ्रेंड्स, हम Parellel एक्सिस theorem आपको डिस्कस करके बताते हैं कि इसमें क्या होता है। Parellel एक्सिस theorem, ठीक है, इसमें क्या आता है, अगर हम कोई भी डिस्क्रीट मास ले लें आपके सामने, ठीक है, कोई भी सेंटर का, इसका मास अगर एम है, यहाँ से हम अगर इसका रोटेशन देखना चाहते हैं तो इसमें हम Parellel एक्सिस कैसे लगाएँगे, उसके सेंटर से एक एक्सिस जिसके अलोंग रोटेशन होगा उसके Parellel एक एक्सिस खींचेंगे उस मास के सेंटर से। ठीक है, उसकी दूरी अगर मान लीजिए एक्स है तो पहले हम आई लिखेंगे कि एम एक्स स्क्वायर होगा इसका मास, इसका दूरी, इसके डिस्टेंस का स्क्वायर। ठीक है, उसके बाद इस मास का मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, I C M, centre of mass से, सेंटर से मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, बस आ गया Parellel एक्सिस theorem. यही है फार्मूला Parellel एक्सिस theorem का, इनका यूज करके हम दिखाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका यूज कैसे होगा हम ये बताते हैं आपको। मान लीजिए जैसे कि ये, ये एक रॉड है, ठीक है, रॉड ऑफ लेंथ एल है, इसको हम इसके अलोंग रोटेट करना चाहते हैं। हम ये जानते हैं कि सेंटर से इसका होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, M L square by twelve होता है सेंटर से, ठीक है। तो हम मान लीजिए इसके अलोंग यहाँ से रोटेट करेंगे, सेंटर से नहीं, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, कैसे जानेंगे? सेंटर से इसकी दूरी क्या हो गई, एल बाई टू होगी, तो इसका मास क्या होगा, एम, तो एम एल बाई टू का होल स्क्वायर प्लस इसका आई सी एम, इसका सेंटर से क्या होगा, M L square by twelve, M L square by twelve, तो यहीं आ जाएगी I value, M L square by four plus M L square by twelve, ठीक हो गया। तो ये आ जाएगी M L square by three आ गया आई। ये हो गया आंसर कि अगर हम इसके एक्सिस के अलोंग रोटेट करेंगे तो इसका होगा M L square by three, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, ठीक है। तो एक एग्जांपल हम फ्रेंड्स और लेते हैं। हम ये जानते हैं कि ये अगर ये रिंग है, इसको सेंटर, इसका रेडियस are है, ठीक है, तो इसका I C M moment of inertia centre से क्या होगा, एम आर स्क्वायर बस होगा, ठीक है। अगर हम इसको हम इसके एक्सिस से रोटेट करना चाहते हैं तो इसका सेंटर और इसकी एक्सिस की दूरी क्या होगी, आर ही होगी। तो पहले इसका मास और इसकी दूरी क्या होगी, एम आर स्क्वायर, फिर इसकी इस, इस पूरे रिंग की सेंटर से मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगी, M R square, M R square. तो आई टोटल इसके किनारे से रोटेट करने में क्या होगा, टू एम आर स्क्वायर होगा। ये हो गया आंसर आई सी एम, ठीक है। ये parallel axis theorem, parallel axis लगाएंगे, उसके सेंटर के पैरेलल इसे इसके अलांग खींचेंगे और उसकी दूरी जितनी होगी एम आर स्क्वायर उसे लिखेंगे, फिर उसकी centre of mass, centre of mass को लेकर जो हम वैल्यू निकाले रहेंगे सेंटर से मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगी, ठीक है। तो एक एग्जांपल हम आपके सामने और लेते हैं, ये एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि हम एक ले लेते हैं आपके सामने स्फीयर, ठीक है, आर रेडियस का। तो स्फीयर का क्या होता है, two by five M R square होता है, ये बता चुके हैं हम आपको, ठीक है, two by five M R square होता है। मान लीजिए हम थ्री आर बाई फोर इतने पे ये इस पे हम इसको ऐसे घुमाना चाहते हैं, ठीक है। तो पहले तो इससे इसके अलोंग एक एक्सिस खींचेंगे, इसकी दूरी थ्री आर बाई फोर है तो M three R by four का होल स्क्वायर करेंगे, प्लस ये मोमेंट, ये स्फीयर है तो स्फीयर के सेंटर से मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, two by five M R square, तो plus two by five M R square, ठीक है। तो इसका इस एक्सिस के अलोंग इसका टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, इसको सॉल्व कर देंगे आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, एम थ्री थ्री जा nine R square by four four जा sixteen plus two by five M R square. अब हम ज़्यादा इसमें कैलकुलेशन सॉल्व नहीं करेंगे, तो ये आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ये आ जाएगा। इसके अलोंग अगर हम इसको घुमाएंगे तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम आगे बढ़ते हैं आपको परपेंडिकुलर एक्सिस समझाने, ठीक है। तो हेलो फ्रेंड्स, हम आपके सामने परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम को डिस्कस करेंगे।
Perpendicular axis theorem, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम में क्या डिस्कस करेंगे कि मान लीजिए अगर कोई ये डिस्क उसका है, ठीक है, तो अगर परपेंडिकुलर, इसके परपेंडिकुलर यानी ये अगर ये एक्स एक्सिस है, I moment of inertia on X axis, और ये है moment of inertia Y axis, ठीक है फ्रेंड्स, ये, ये moment of inertia on Y axis. मान लीजिए एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐसे है, ये एक्स एक्सिस है, एक वाई एक्सिस है, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके ऊपर जो होगा परपेंडिकुलर ये जेड एक्सिस होगा। ये कैसे निकलेंगे ये बताएंगे हम आपको, ठीक है। ये होगा आई ऑन जेड एक्सिस। तो आई ऑन जेड एक्सिस निकालने का फार्मूला है कि I on X axis plus I on Y axis को हम ऐड करेंगे, ठीक है। और एक फार्मूला और लिखते हैं, अगर जैसे कि होमोजीनियस बॉडी है, होमोजीनियस बॉडी, होमोजीनियस बॉडी का मतलब आई एक्स और आई वाई सेम रहे, तो इसका I Z क्या होता है, I C M upon two होता है। मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर से उसका आधा कर देंगे तो यही हो जाएगा परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम, ठीक है। अब इसका एग्जांपल लेके हम आपको ब्रीफली समझाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि कोई भी चीज़ ले लेते हैं। अगर ये है, ये इसका लेंथ एल है, इसका ब्रेड्थ बी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको अगर हम इस तरह से इसके अलोंग लेंगे, इसके अलोंग लेंगे, रोटेट करेंगे, इसके अलोंग रोटेट करेंगे तो इसकी लेंथ क्या है, एल है, ठीक है, और इसकी इसकी विड्थ क्या है, बी, तो बी क्या है, बी बाई टू है, बी बाई टू है, ये अलग अलग हो गया है, ठीक है। तो इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा, M L square, M L square plus B square by, by क्या, M L square plus B square by twelve, ठीक है फ्रेंड्स। ये आएगा, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ये अब ये कैसे आया, ये कैसे आया, इसमें आई सी एम जो होता है ना, I X plus I Y को ऐड किए हैं, I X plus I Y को ऐड किए हैं, एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे एल है और वाई एक्सिस पे ये बी है, बी डिस्ट्रीब्यूट है, इसमें एल बाई टू तब हो जाएगा, ठीक है। तो वही हो गया M L square I X axis पे by twelve plus M L square M B square by twelve, तो क्या हो गया M L square plus B square by twelve, ये आ गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो एक एग्जांपल हम आपके सामने और ले लेते हैं। तो हम एग्जांपल क्या लेंगे, तो ये फ्रेंड्स हम ये प्रॉब्लम ले लेते हैं आपके सामने, ये जेई में आया हुआ प्रॉब्लम है। इसमें टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछता है, ठीक है। इसमें पूछता है टोटल आई क्या होगा, टोटल आई क्या होगा, तो इसका आई हम ले लेंगे I one, इसका आई ले लेंगे हम आई टू, इसके आई को ले लेंगे हम I three. तो total I is equal to I total is equal to I one plus I two plus I three, ये हम जानते हैं कि I one कैसे निकलेगा। अगर ये आर है तो ये आर बाई टू ये सॉरी ये आर है तो इससे सेंटर से इसकी दूरी क्या होगी, M R square, M R square. ये I one निकाल रहे हैं और I one निकाल रहे हैं हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो इसके इसकी दूरी सेंटर से एम आर स्क्वायर हो गई और इसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर से M R square by two होगा। एम आर स्क्वायर डिस्क का सेंटर से moment of inertia M R square by two होगा, तो इसका क्या होगा, three by two M R square. ये I one आ गया। अब आई टू निकालेंगे, आई टू ये सेंटर से इसकी दूरी क्या होगी, ये आर हो गई, ये आर हो गई, ये आर हो गई, थ्री are हो गई ना, तो M three R square plus centre से इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, रिंग का सेंटर से moment of inertia M R square होता है बस, तो एम आर स्क्वायर तो क्या हो जाएगा, nine M R square plus M R square बराबर टेन एम आर स्क्वायर, ये आ गया। तो I three, I three क्या निकालेंगे, ये आर, ये आर, ये आर, ये आर, इसका रेडियस निगलेक्ट है तो चार आर हो गया, तो इसका क्या होगा, M R square, sorry M four R square plus इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, एक ये पॉइंट है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, मास तो होगा लेकिन रेडियस निगलेक्ट कर देंगे टेन टू जीरो, तो M R square, R square ten to मतलब जीरो नहीं होगा, जीरो अप्रोचिंग होगा, ठीक है, जीरो पॉजिटिव, पॉजिटिव अप्रोचिंग, तो एम बस होगा, ठीक है। तो इसका हो जाएगा एम को क्या, इसको निगलेक्ट करके जीरो ही लिख देते हैं, ठीक है, निगलेक्ट हो जाएगा, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, तो क्या हो जाएगा सिक्सटीन एम आर स्क्वायर, ठीक है। तो I one, I two, I three तीनों को ऐड करेंगे, three by two M R square, ten M R square, sixteen M R, ten और sixteen twenty six M R square, तो three by two M R square plus twenty six M R square, इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये फ्रेंड्स आ गया टोटल एम आर स्क्वायर, यानी टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज की लेक्चर ख़त्म करते हैं, अब अगले लेक्चर में आपको कुछ और डिस्कस करेंगे, जैसे कि हम आपको बता देते हैं शुरू में ही क्या हम आपके सामने रखेंगे टॉपिक। तो टॉपिक रखेंगे हम रोलिंग मोशन के वक्त जो टॉर्क और मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होता है, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, thank you. पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, thank you.